Welcome back to Streamers. आज हम बात करेंगे kaddu ki bail की बनी हुई दो नई recipes. ये इस bail को हम Dogga Saag भी कहते हैं और ये असम में बहुत खाई जाती है। तो चलिए सीखते हैं एक साथ इसकी दो नई recipes, एक pakode की और एक bhurji की। सबसे पहले हम इसे ऐसे ठीक कर लेंगे, जो सकट डंडी होगी उसको हम हटा देंगे और ऐसे रेशे को भी अलग करके हम इसे छोटा-छोटा काट लेंगे। अगर ये काटते समय कोई छोटा सा kaddu का टुकड़ा आ जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उसे भी ऐसे छोटा-छोटा काट कर उसमें डाल सकते हैं। तो अब हम सबसे पहले इसके pakode बनाएंगे। तो pakode बनाने के लिए ये जो हमने अभी bail काट के छोटी-छोटी काटी है उसमें से हम थोड़ा सा हिस्सा अलग लेंगे। उसमें नमक, मिर्च और मसाला डाल के बेसन में का अच्छे से लेप लगाएंगे। अब उस बेसन में से थोड़ा-थोड़ा करके हम फ्राई करेंगे तो pakode ऐसे रेडी हो जाएंगे। यहाँ हमने लहसुन की कुछ पोथियाँ, एक आलू, एक प्याज और एक टमाटर काट लिया है। सबसे पहले हम आलू को फ्राई करेंगे। आलू जब थोड़े से ब्राउन हो जाएं तो उनको एक जगह निकाल लेंगे और प्याज फ्राई करेंगे और लहसुन भी। अब जब ये दोनों चीज़ें फ्राई हो जाए तो उसमें हम अपनी bail और आलू को और टमाटर डालकर मिर्च, मसाला और हल्दी वगैरह जो आप डालना चाहें वो डाल लीजिए और इसको अच्छे से, अ, फ्राई कर लीजिए, सौटे कर लीजिए और बीच इसको फिर हम ढक के रख देंगे और ढकने के बाद बीच-बीच में इसको हिलाते रहेंगे। sabji पूरी तरह तैयार होने के बाद ऐसे रंग बदल लेगी और कुछ इस तरह की लगेगी। इसी तरह से हम लौकी यानी कि घिया की bail की भी sabji बना सकते हैं और इन दोनों की sabji को खा के मज़ा ही आ जाता है। अब जल्दी जल्दी आप भी ट्राई कीजिए और मेरी बाकी वीडियोस को देखना ना भूलें। इस video को और बाकी वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले व्लॉग पर। Thank you.